2024 न्यू एजुकेशन पॉलिसी बहुत सारी क्यूरोसिटी लेके आई, टीचर के मन में भी और स्टूडेंट के मन में भी। हम बात करें cbse की, आईएससी की या बात करें किसी भी स्टेट बोर्ड की, हर जगह पर pattern बदला है। फिजिक्स का बाबा जी ने आपको बता दिया है, MCQ वरदान की तरह बनकर आए हैं, लेकिन मैथ्स में थोड़ा सा चेंज है। मैथ्स में लेकर वो आए हैं MCQ कुछ इस फॉर्म में कि सिर्फ बच्चा रटकर या फिर बंद दिमाग से सॉल्व कर कर MCQ में स्कोर नहीं कर पाएगा। तो क्या MCQ आपके ट्वेल्थ बोर्ड को बर्बाद करने वाले हैं? जी हां, ये एक बहुत बड़ी वार्निंग है और इसको इस समय पर इसलिए लेकर आ रहा हूं क्योंकि हर बोर्ड ने MCQ में डिस्ट्रैक्टर्स का इन्वॉल्वमेंट कर दिया है। अब ये डिस्ट्रैक्टर्स होते क्या हैं? मैथ्स में किसी भी MCQ को सॉल्व करते हैं तो जिसके चार ऑप्शन होते हैं उसमें डिस्ट्रैक्टर्स का इन्वॉल्वमेंट कर दिया जाता है। अब ये डिस्ट्रैक्टर क्या होते हैं? डिस्ट्रैक्टर एक ऐसी टेक्निक होती है जिसके द्वारा MCQ का क्वेश्चन में लेवल ना बदलकर वो उसके ऑप्शन का लेवल बदल देता है। ये डिस्ट्रैक्टर वाली टेक्निक आप किसी भी क्वेश्चन में डाल दो तो चारों ऑप्शन बहुत ही ज्यादा कंफ्यूजिंग हो जाते हैं। मतलब अगर आपने किसी भी गलत अप्रोच से क्वेश्चन सॉल्व किया तो आपका आंसर ए आएगा और आप सेटिस्फाई हो जाएंगे। अगर आपने दूसरी गलत टेक्निक से उसी क्वेश्चन को सॉल्व किया तो आपको अपना आंसर ऑप्शन बी में मिल जाएगा, आप फिर खुश हो जाएंगे। लेकिन अगर आप सोच समझकर पूरा दिमाग लगाकर कॉन्सेंट्रेट करके फोकस करके अगर आप कुछ क्वेश्चन करेंगे तो आपका ऑप्शन सी आएगा और आपका आंसर हो सकता है सही हो। तो क्या आप समझ रहे हैं कि आपको चारों ऑप्शन बहुत ही रिसर्च करके मिलेंगे? जी हां, बिल्कुल सही सोच रहे हैं आप। मतलब अब एग्जामिनर क्वेश्चन के साथ रिसर्च तो करेगा ही करेगा, लेकिन वो ऑप्शन के साथ भी रिसर्च करेगा। मतलब वो चाहता है कि अगर एस्पिरेंट हल्का सा भी डिस्ट्रैक्ट माइंड से अगर एग्जाम दे रहा है या फिर उसको बहुत नॉलेज नहीं है, डीप उसके कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है, तो वो MCQ गलत टिक करके आ जाएगा। ये डिस्ट्रैक्टर वाली टेक्निक जो है ना, ये पहले भी बहुत सारे एग्जाम में यूज की जा चुकी है, जैसे कि हमारा नेशनल डिफेंस एकेडमी का एग्जाम, इसमें भी डिस्ट्रैक्टर्स का इन्वॉल्वमेंट होता आ रहा है। और कई बार एस्पिरेंट एग्जाम हॉल से बाहर निकलते हैं, बोलते हैं यस सिलेक्शन हो जाएगा मेरा, मैं बहुत सारे सवाल सही करके आया हूं, लेकिन जब वो आंसर की चेक करते हैं और सॉल्यूशन चेक करते हैं तो समझ में आता है अरे यार इतने से कॉन्सेप्ट से पूरा का पूरा सवाल हमारा खराब हो गया। तो ये टेक्निक आपको इस बार मिलने वाली है आपके बोर्ड एग्जाम में, चाहे आपका कोई भी बोर्ड हो, मैथ्स में इसका इन्वॉल्वमेंट इस साल से हो गया है। इसीलिए आपको अभी से बिल्कुल सही समय है अभी से इसकी स्पेशल तैयारी करने का। अब आप सब्जेक्टिव के एग्जाम की तैयारी करके ऑब्जेक्टिव के एग्जाम में महारत हासिल नहीं कर पाओगे। इसी के लिए मैं आपके लिए छोटा सा गिफ्ट लेके आया हूं। आपको पता है कि मेरी तरफ से आपको गिफ्ट मिलते हैं। आपको पता है कि मेरे पिछले जितने भी वन शॉट वीडियो आए हैं सबकी डिस्क्रिप्शन में शीट डली हुई है, ताकि आपको कॉन्सेप्ट के साथ साथ शीट का भी मजा मिल पाए, प्रैक्टिस आपकी मजबूत हो पाए। वैसे ही इस डिस्क्रिप्शन में मैं लेकर आया हूं आपके लिए एक MCQ शीट, जो आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आपके लिए पीडीएफ मैंने यहां डाल दी है। वो जो बुक हम लोग कभी ना कभी बच्चों को किसी और तरीके से देते थे, जब एग्जाम क्लोज आते हैं तब देते थे, वो मैं आपको उसकी पीडीएफ करके मैंने अभी के अभी डिस्क्रिप्शन में डाल दी है। तो आपको आज से ही आपका जो भी टॉपिक खत्म होता जा रहा है उसका प्रॉपर MCQ प्रैक्टिस आज से शुरू करनी पड़ेगी। जय हिंद, जय भारत।